बीते कुछ दिनों से Madhya Pradesh के कई इलाकों में घने कोहरे के साथ कहीं-कहीं बारिश की भी सूचनाएँ मिली है। खरगोन की बात करें तो यहाँ का हाल भी कुछ ऐसा ही बना हुआ है। तापमान में गिरावट और बारिश होने से लोगों का स्वास्थ्य बिगड़ रहा है, तो वहीं किसानों को फसलें खराब होने की चिंता सता रही है। आपको बता दें कि खरगोन सफ़ेद सोना और लाल तीखी मिर्च के लिए पूरे देश में अपनी अलग पहचान रखता है। Madhya Pradesh में सबसे ज़्यादा कपास का उत्पादन खरगोन में ही होता है, जिसे सफ़ेद सोना कहा जाता है। इसके अलावा गेहूँ और चना भी यहाँ की मुख्य फसलें हैं। अभी रबी का सीजन चल रहा है। जिले में करीब साठ से सत्तर हजार हेक्टेयर में चना और लगभग सवा लाख हेक्टेयर में गेहूँ की बुआई की गई है। लेकिन विगत दिनों हुई बेमौसम बारिश और सुबह घना कोहरा होने से फसलों पर अनुकूल प्रभाव पड़ रहा है। खासकर चने की फसल को बीमारियों ने जकड़ लिया है, इल्लियों का प्रकोप बढ़ रहा है। किसान सीताराम ठाकुर ने बताया है कि 20 बीघा में चना लगाया है, लेकिन बारिश होने से और कोहरे की वजह से फसल खराब हो रही है। फसल नहीं पकी तो करीब सात से आठ लाख रुपए का नुकसान होगा। इधर कृषि वैज्ञानिक योगेंद्र जैन ने कहा कि सुबह देर तक कोहरा छाया रहने की वजह से चने की फसलों में इल्लियों का प्रकोप बढ़ रहा है। इससे बचाव के लिए किसान कोरोमन ट्रैप, लाइट ट्रैप एवं टी आकार की लकड़ियों का प्रयोग करें। गेहूँ में दूसरा पानी दे रहे हैं तो पानी देने के बाद यूरिया का प्रयोग करें।
फसल में बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा, बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा। कुछ भी नहीं हो रहा, हो रहा है, कुछ माल लगा नहीं है। जब ये काम दो महीने दस दिन की फसल हो गई, दो महीने दस दिन की फसल हो गई और माल कुछ भी नहीं इसमें।
नुकसान हो जाएगा।
नुकसान तो क्या हुआ है काम में कि कम से कम मेरा बीस बीघा चना हुआ है, यहाँ पर भी और दूसरा खेत हो रहा है, कम से कम सात आठ लाख का नुकसान हो जाएगा।
वैसे निमाड़ क्षेत्र में अभी गेहूँ और चना मुख्य रबी फसलों के रूप में लगाया जाता है। गेहूँ में जहाँ दूसरे पानी की अवस्था चल रही है और चने में भी फूल आने की अवस्था है। इस अवस्था में अभी क्या जो तापक्रम है वह रात का तापक्रम मिनिमम जो है वो 11-12 डिग्री के आसपास रह रहा है और दिन का तापक्रम मैक्सिमम तापक्रम जो है वो करीब 26-27 डिग्री के आसपास चल रहा है। और सुबह जो कोहरा है वो भी सुबह 6-7 बजे शुरू होकर 10-11 बजे तक चल रहा है। इसके कारण खास करके चने में इल्लियों का प्रकोप ज़्यादा बढ़ने की समस्या आ सकती है और कुछ जगह इस तरह की रिपोर्ट्स भी किसानों की आ रही है, जिससे हम कि, किसानों को संदेश दे रहे हैं कि समय रहते अभी फेरोमोन ट्रैप, लाइट ट्रैप एवं टी आकार की लकड़ियों का प्रयोग करें एवं किसान भाई खास करके गेहूँ में यदि दूसरा पानी दे रहे हैं तो पानी देने के बाद यूरिया का प्रयोग करें। और एक और संदेश मैं इस आपके माध्यम से देना चाहता हूँ कि किसान भाई अपने मोबाइल में मेघदूत ऐप आता है, वो ज़रूर डाउनलोड कर लें, जिससे उनको अपने ज़िले की पूरी जानकारी, मौसम संबंधी जानकारी, आने वाले चार दिनों में मौसम कैसा रहेगा वो पूरा मिल जाएगा। और उसके साथ में उन सभी फसलों में जो लगी हुई है उनमें क्या सामयिक जानकारी हो सकती है, इसकी जानकारी हम उस ऐप में ज़रूर देते हैं।
Local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।